नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू, तीन मार्च को बजट होगा पेश। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र शुक्रवार यानी 25 फरवरी से शुरू हो रहा है। आगामी तीन मार्च को राज्य का बजट वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव पेश करेंगे। इस सत्र में सफल संचालन को लेकर विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने गुरुवार को पार्टी विधायक दल की बैठक बुलाई। इस बैठक में सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर चर्चा हुई। वहीं स्पीकर ने पक्ष विपक्ष से सदन के समय का सदुपयोग करने का आग्रह भी किया। इस मौके पर सीएम हेमंत सोरेन भी शामिल थे। बता दें, Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव तीसरी बार सरकार के आय व्यय का ब्यौरा पेश करेंगे। मंत्री डॉक्टर उरांव वित्तीय वर्ष बाईस तेईस का बजट आगामी तीन मार्च 2022 को पेश करेंगे। इससे पहले 25 फरवरी से शुरू हो रहे इस सत्र के पहले दिन राज्यपाल रमेश बैस का अभिभाषण होगा। वहीं 28 मार्च को राज्यपाल श्री बैस के अभिभाषण पर सदन में पक्ष और विपक्ष पर चर्चा होगी। झारखंड में गुरुवार को अचानक मौसम के तेवर बदल गए। दोपहर बाद से फिर एक बार मौसम में काफ़ी बदलाव देखने को मिला। राज्य के उत्तरी भाग में गढ़वा से लेकर गिरिडीह और मध्य भाग के रांची, खूंटी, गुमला, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, बोकारो, धनबाद और गिरिडीह में आसमान में बादल छाए रहे। इन इलाकों में मेघ गर्जन के साथ बारिश भी हुई। हजारीबाग में जहां तेज हवाओं के साथ बारिश हुई, वहीं पलामू प्रमंडल के कई जिलों में ओले भी गिरे हैं। हजारीबाग में एक विशाल काया पेड़ गिर जाने से उसके नीचे कई मोटरसाइकिल और रिक्शा दब गई। हालांकि अब तक किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। वहीं बिहार से सटे इलाके में भी बारिश हुई है। झारखंड में पंचायत चुनाव को मिली हरी झंडी। झारखंड कैबिनेट ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर हरी झंडी दे दी है। गुरुवार को हुई बैठक में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तिथि प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। फिलहाल तारीख की घोषणा अभी नहीं की गई है। हालांकि अब कयास लगाए जा रहे हैं कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के बाद चुनाव हो सकते हैं। सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुल 35 प्रस्तावों पर मुहर लगी है। गुरुवार को हुई झारखंड कैबिनेट की बैठक में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की हरी झंडी देने के साथ ही वर्तमान में राज्य में एक्सटेंशन में चल रही गांव की सरकार को लेकर रास्ता साफ हो गया। हालांकि तारीख के संबंध में कैबिनेट सचिव वंदना दादेल ने कहा कि इसकी घोषणा के बाद में की जाएगी। वहीं इस प्रस्ताव को गवर्नर और राज्य निर्वाचन आयोग को भेजा जाएगा। जामताड़ा में नाव पलटने से चौदह लोग लापता, रेस्क्यू जारी। जामताड़ा थाना क्षेत्र के श्यामपुर पारबेंदिया नदी घाट पर गुरुवार की शाम बड़ा नाव हादसा हुआ। बराकर नदी में नाव पलटने से करीब चौदह से सोलह लोगों के लापता होने की आशंका है। सूचना के बाद तुरंत ही ग्रामीणों ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। अब तक चार लोगों को तैरकर बाहर सकुशल निकालने की सूचना है। वहीं सीएम हेमंत सोरेन ने इस दुर्घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए सभी के सुरक्षित रहने की कामना की है।
Jharkhand में 1141 पदों पर भर्ती, 14 मार्च तक करें आवेदन। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान Jharkhand में अनुबंध पर बड़े पैमाने पर नियुक्ति होगी। चिकित्सकों, पैरामेडिकल कर्मियों सहित कई श्रेणी में कुल 1141 पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इन पदों पर नियुक्ति के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान Jharkhand द्वारा आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 14 मार्च निर्धारित है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के जिन कार्यक्रमों के लिए नियुक्त होगी उनमें राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य अभियान, राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य अभियान, national oral health programme, AYUSH mission आदि शामिल हैं। इसके तहत पहली बार बड़ी संख्या में दंत चिकित्सकों, आयुष चिकित्सकों आदि की भी नियुक्ति अनुबंध पर होगी। Jharkhand में 400 यूनिट से ज़्यादा बिजली खपत पर सब्सिडी नहीं। Jharkhand कैबिनेट ने 400 यूनिट से ज़्यादा बिजली खपत करने वालों की सब्सिडी हटा दी है। कैबिनेट सचिव वंदना दादेल ने बताया कि राज्य सरकार ने ऐसे सभी उपभोक्ता जो 400 यूनिट से ज़्यादा बिजली खपत करते हैं उन्हें सब्सिडी नहीं देने का निर्णय लिया है। ऐसे उपभोक्ताओं को सब्सिडी का लाभ नहीं देने से राज्य सरकार को 210 करोड़ की बचत होगी। बता दें, जीरो से 200 यूनिट तक के बिजली पर दो रुपया पचहत्तर पैसा का सब्सिडी, वहीं 201 से 500 यूनिट की बिजली खपत पर दो रुपया पाँच पैसा की सब्सिडी और 501 से 800 यूनिट बिजली खपत पर एक रुपया पचासी पैसा की सब्सिडी मिलेगी। विधानसभा सत्र को लेकर 1200 पुलिस फोर्स की तैनाती। झारखंड विधानसभा में बजट सत्र को लेकर रांची पुलिस अलर्ट मोड पर है। रांची पुलिस ने सत्र को लेकर पूरी तैयारी कर ली है। विधानसभा की सुरक्षा में 1200 पुलिसकर्मी तैनात होंगे, जबकि 10 डीएसपी, 20 इंस्पेक्टरों की भी प्रतिनियुक्ति की गई है। इनके अलावा रांची के ग्रामीण एसपी और सिटी एसपी भी सुरक्षा के वरीय प्रभार में होंगे। इसके लिए क्यूआरटी बाइक दस्ते को भी लगाया गया है। रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया कि विधानसभा सत्र की सुरक्षा में तैनात सभी पुलिसकर्मियों को ब्रीफिंग की जा चुकी है। सभी को अलर्ट मोड में रहने का निर्देश भी दिया गया है। विधानसभा के आसपास के इलाके में नियमित चेकिंग भी की जाएगी। धनबाद से पदयात्रा कर रांची पहुंचे आंदोलनकारी। झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के 30 से 40 आंदोलनकारी गुरुवार को धनबाद से पदयात्रा करते हुए रांची पहुंचे। अपनी छह सूत्री मांगों को लेकर 21 फरवरी को धनबाद के महुदा मोड़ विनोद बाबू चौक से पदयात्रा शुरू की गई थी। इस पदयात्रा का उद्देश्य अपनी मांगे के समर्थन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करना। उनके रांची पहुंचने पर उन्हें जाकिर हुसैन पार्क पास रोक दिया गया, जहां वे देर शाम तक सीएम से मुलाकात का इंतजार करते रहे। उनके रांची पहुंचने के दौरान कई आदिवासी मूलवासी छात्रावास के छात्रों का समर्थन भी मिला।
समिति के सदस्यों की मांगे गजट संख्या 660 24 12 2001 को वापस लेने, उन्नीस सौ बत्तीस का स्थानीय नीति, नियोजन नीति, उद्योग नीति लागू करने, वहीं आंगनबाड़ी से लेकर विश्वविद्यालय तक नौ जनजातीय सदानी भाषाओं के पठन पाठन को लेकर व्यवस्था करने शामिल हैं। 18 साल तक सेवा देने वाले शिक्षक भी बन सकेंगे प्रधानाध्यापक। राज्य के हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के सभी पद भर सके, इसे लेकर राज्य सरकार ने प्रोन्नति के नियमों में बदलाव किया है। इसके तहत प्रधानाध्यापक के पद पर प्रोन्नति के लिए आवश्यक योग्यता व अनुभव रखने वाले शिक्षक नहीं मिलने पर अब कम सेवा अवधि पूरी करने वाले शिक्षक भी प्रधानाध्यापक बन सकेंगे। पूर्व में प्रधानाध्यापकों के पद पर प्रोन्नति के लिए 24 साल की सेवा अनिवार्य थी, लेकिन अब इतनी अवधि सेवा पूरी करने वाले शिक्षक नहीं मिलने पर न्यूनतम 18 साल सेवा पूरी करने वाले शिक्षकों को भी इस पद पर प्रोन्नति दी जा सकेगी। Jharkhand में कोरोना के सैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि 101 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच सौ उनहत्तर है। भारत में बारह हज़ार छः सौ पचपन नए केस मिले, जबकि छब्बीस हज़ार छः सौ छप्पन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ चौहत्तर है। लालू यादव ने Jharkhand हाई कोर्ट में सजा को दी चुनौती। चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की ओर से Jharkhand हाई कोर्ट में क्रिमिनल अपील याचिका दायर कर सीबीआई कोर्ट द्वारा दी गई सजा को चुनौती दी है। क्रिमिनल अपील याचिका दायर कर सजा को निलंबित करने का आग्रह भी किया गया है। लालू प्रसाद की ओर से उनके अधिवक्ता प्रभात कुमार एवं देवश्री मंडल ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। नौ टन से ज़्यादा खनन सामग्री पर देना होगा टैक्स। नौ टन से कम वजन की खनन सामग्री को ढोने वाले वाहनों से टैक्स नहीं लिया जाएगा। इन वाहनों को यूजर चार्ज से मुक्त कर दिया गया है। नौ टन से अधिक वजन की खनन सामग्री ढोने वाले वाहनों से ही यूजर चार्ज लिया जाएगा। इससे संबंधित नई संशोधित अधिसूचना पथ निर्माण विभाग ने जारी कर दी है। पहले यह प्रावधान था कि खनन ढोने वाले वाहनों से यूजर चार्ज लिया जाए, इसमें वजन का जिक्र नहीं किया गया था, लेकिन बाद में बालू आदि कम वजनी वाली सामग्री ढोने वाले वाहनों को इससे परेशानी होने लगी तो सरकार के समक्ष इन्हें यूजर चार्ज से मुक्त रखने की मांग रखी गई। इसके बाद ही सरकार ने यह फैसला लिया और प्रावधान में संशोधन कर दिया है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा का जारी किया कार्यक्रम। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा 24 मार्च से शुरू होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने बुधवार को परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। राज्य में पहली बार परीक्षा एक माह तक चलेगी। मैट्रिक की परीक्षा 20 अप्रैल और इंटरमीडिएट की परीक्षा 25 अप्रैल को समाप्त होगी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा में लगभग सात लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। मैट्रिक की परीक्षा में चार लाख, वहीं इंटरमीडिएट की परीक्षा में लगभग तीन लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। जैक द्वारा परीक्षा का प्रोग्राम बुधवार को जारी कर दिया गया है।
रामगढ़ में पानी भरे गड्ढे में एक ही परिवार के तीन बच्चों के डूबने से मौत। रामगढ़ जिला अंतर्गत पतरातू प्रखंड के आदिवासी बहुल गांव उरलुंग में पानी भरे एक गड्ढे में डूबकर एक ही परिवार के तीन बच्चों की मौत हो गई। तीनों बच्चे उरलुंग निवासी सह भूतपूर्व सैनिक धनेश्वर उरांव के परिवार के थे। इस हादसे के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं गत पंद्रह दिनों के अंदर गड्ढे में डूबकर बच्चों की मौत होने की यह दूसरी घटना है। रिम्स के सीनियर डॉक्टरों ने निदेशक का किया घेराव। रिम्स के सीनियर डॉक्टरों ने प्रमोशन की मांग को रखते हुए निदेशक का घेराव कर उनसे इस्तीफे की मांग की है। सीनियर डॉक्टरों ने रिम्स डायरेक्टर चेंबर में ही निदेशक मुर्दाबाद के नारे भी लगाए और उन्हें पारदर्शिता के साथ काम करने की सलाह दी। डॉक्टरों ने कहा कि वे नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं करेंगे और अपने हक के लिए लड़ेंगे। डॉक्टरों ने बताया कि 2017 के बाद से अभी तक किसी भी डॉक्टर का प्रमोशन नहीं किया गया और दूसरी ओर रिम्स प्रबंधन की ओर से 132 डॉक्टरों की बहाली के लिए वैकेंसी भी निकाल दी गई है। चतरा जिला प्रशासन ने दुर्घटना रोकने के लिए उठाया बड़ा कदम। कोल वाहनों से होने वाली दुर्घटनाओं पर विराम लगाने को लेकर जिला प्रशासन नो एंट्री का समय बढ़ाने जा रहा है। इतना ही नहीं, इसमें कुछ बदलाव भी किया जा रहा है। इसके लिए उपायुक्त अंजलि यादव एवं पुलिस कप्तान राकेश रंजन ने एक बृहद कार्ययोजना तैयार किया है। कार्ययोजना को अमल में लाने से पूर्व हर पहलू पर मंथन किया जा रहा है। वैसे संभावना यह है कि आठ से दस दिनों के भीतर उसे प्रभावी कर दिया जाएगा। आम्रपाली परियोजना से कोयला का परिवहन के लिए नो एंट्री के समय को और बढ़ाया जाएगा। अधिवक्ताओं ने सड़क पर उतरकर की नारेबाजी, कामकाज रहा ठप। सिविल कोर्ट परिसर में वकीलों से मारपीट के खिलाफ अधिवक्ताओं में आक्रोश फूट पड़ा है। गुरुवार को रांची जिला बार एसोसिएशन के बैनर तले अधिवक्ता सड़क पर उतर आए। बड़ी संख्या में अधिवक्ता जुटकर अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचे और वहां प्रदर्शन किया। इसके बाद कोतवाली थाने का भी घेराव किया। प्रदर्शन में शामिल अधिवक्ताओं ने अधिवक्ता पर हमला बंद करो, एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने सहित अन्य मांगों को लेकर नारे भी लगाए। इस दौरान रांची जिला बार एसोसिएशन के महासचिव संजय विद्रोही, पवन रंजन खत्री सहित बड़ी संख्या में अधिवक्ता मौजूद थे। लोहरदगा में पुलिस और सीआरपीएफ की हाई लेवल मीटिंग शुरू। लोहरदगा जिले के सुदूरवर्ती जंगली पहाड़ी इलाकों में विगत 8 फरवरी से लेकर 12 दिनों तक नक्सलियों के विरुद्ध लगातार चलाए गए ऑपरेशन डबल बुल की सफलता के बाद भी अब भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के खिलाफ ऑपरेशन बंद नहीं हुआ है। हालांकि ऑपरेशन डबल बुल बंद हो चुका है, परंतु सर्च ऑपरेशन अब भी जारी है। कई बड़े नक्सलियों की गिरफ्तारी के बाद अब हथियारों की बरामदगी और इनामी नक्सलियों के आत्मसमर्पण और पकड़े जाने के लिए Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ नए सिरे से काम शुरू कर रही है ताकि नक्सलियों पर नकेल कसी जा सके।
Jharkhand में तिरासी करोड़ के कोयला घोटाले में ईडी ने दर्ज किया केस। सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की चतरा स्थित मगध अम्रपाली एरिया के अम्रपाली परियोजना से तिरासी पॉइंट छः तीन करोड़ रुपए के कोयला घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय ने केस दर्ज कर लिया है। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग में दर्ज यह केस सीबीआई की रांची स्थित भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो में गत 17 अगस्त 2021 को दर्ज प्राथमिकी व अनुसंधान में आए तथ्यों के आधार पर की है। घोटाला का यह मामला करीब 100 करोड़ का बताया जा रहा है। Jharkhand में अब रोबोट खेलेगा पिट्टो। Jharkhand की राजधानी रांची के बीआईटी मेसरा में चल रहे विज्ञान और प्रौद्योगिकी उत्सव में नई नई तकनीक से लोगों को रूबरू होने का मौका मिल रहा है। बीआईटी मेसरा में रोबोटिक्स को नया आयाम देते टीम रोबोल्यूशन के अड़तीस सदस्य इन दिनों रोबोट को पिट्टो खेलने के लिए तैयार कर रहे हैं। रोबोकॉन एबीयू द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय रोबोटिक्स प्रतियोगिता की जा रही है, जिसमें देश विदेश के इंजीनियरिंग के छात्र छात्राएं शामिल होंगे। मंत्रियों और विधानसभा अध्यक्ष के आवास पर कृषक मित्रों ने दिया धरना। Jharkhand प्रदेश कृषक मित्र महासंघ ने गुरुवार को एक सूत्री मांग मानदेय लागू करने को लेकर राज्य के सभी मंत्री के रांची स्थित आवास एवं विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो के आवास पर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। धरना प्रदर्शन का नेतृत्व महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष शशि भगत व संचालन महासचिव सुभाष सिंह ने किया। Jharkhand सरकार में मंत्री बादल पत्रलेख, जगरनाथ महतो, मिथिलेश ठाकुर, हफीजुल अंसारी, आलमगीर, वहीं बन्ना गुप्ता, रामेश्वर उरांव, चंपई सोरेन विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो के आवास पर धरना प्रदर्शन किया। रांची में कोरोना से मरने वाले सात सौ अंठानवे लोगों के परिजनों को मिला सहायता राशि। कोरोना महामारी के कारण जान गंवाने वाले लोगों के आश्रितों को सहायता राशि देने का काम रांची जिला प्रशासन की ओर से तेज कर दिया गया है। रांची में कोरोना से मरने वाले सात सौ अंठानवे लोगों के आश्रितों के बीच अभी तक सहायता राशि दी जा चुकी है। Jharkhand सरकार की ओर से कोरोना से जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड से पचास हजार रुपये की सहायता राशि दी जा रही है। इसके तहत रांची जिला प्रशासन ने सात सौ अंठानवे लोगों के आश्रितों के बीच तीन पॉइंट नौ नौ करोड़ रुपए का वितरण कर दिया है। Jharkhand के चार सौ चौवन पुलिसकर्मियों के इलाज के लिए एक पॉइंट तीन एक करोड़ रुपए स्वीकृत। Jharkhand राज्य में तैनात चार सौ चौवन पुलिसकर्मियों के मेडिकल बिल को मंजूरी देते हुए एक करोड़ इकतीस लाख रुपए की स्वीकृति दी गई है। एडीजी मुख्यालय मुरारी लाल मीना की अध्यक्षता में इस बिल को मंजूरी दी गई। बीते सात फरवरी को कल्याण कोष स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में जवानों के इलाज से संबंधित प्रस्ताव राशि को अंतिम स्वीकृति दी गई। वहीं इस बैठक में Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन अपने जवानों के बुनियादी सुविधाओं से संबंधित बातों को उठाते हुए चौदह फरवरी को विशेष बैठक में पारित प्रस्ताव के संबंध में चर्चा की।
राज्य सरकार ने बैंकों को लगाई फटकार। नाबार्ड की स्टेट क्रेडिट सेमिनार में राज्य सरकार ने प्राथमिक क्षेत्र को लेकर बैंकों के रवैया के आलोचना तकरीबन फटकारने वाले अंदाज में की है। राज्य सरकार बैंकों से यूं ही नहीं सख्ती से पेश आई। नाबार्ड के स्टेट फोकस पेपर में वे तमाम तथ्य मौजूद हैं जो सरकार को सख्ती के लिए मजबूर कर रहे हैं। फोकस पेपर बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में सभागार में जारी किया था। नाबार्ड का स्टेट फोकस पेपर प्राथमिक क्षेत्र में क्रेडिट फ्लो का रोड मैप सुलझाते हुए Jharkhand के मौजूदा बैंकिंग परिदृश्य को भी सामने रखता है, जो Jharkhand राज्य स्तरीय बैंकर समिति की पिछली रिपोर्ट पर आधारित है। पलामू में जिला स्तर पर 40 छात्र छात्राओं का चयन। स्थानीय पुलिस स्टेडियम में जिला स्तरीय खेल प्रतिभा चयन प्रतियोगिता गुरुवार को संपन्न हुई। पर्यटन, कला, संस्कृति, खेल कूद एवं युवा कार्य विभाग के तत्वावधान में इसका आयोजन किया गया था। बता दें, चार दिवसीय प्रतियोगिता के समापन समारोह में जिला खेल अधिकारी उमेश लोहरा ने कहा कि प्रतिभा खोज चयन प्रतियोगिता में 10 से 12 वर्ष आयु के सभी प्रखंडों से खिलाड़ी भाग लिए थे। प्रतियोगिता में खिलाड़ियों का बैटरी स्टेट जैसे ऊंचाई, वजन, ball throw, 60 metre shuttle run, vertical jump व 800 मीटर दौड़ का आयोजन किया गया था। जिले से चयनित 20 बालक और 20 बालिका खिलाड़ी राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में भाग लेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.